फ्रेंड्स अभी आप डेट देख सकते हैं फिफ्टींथ फैब ट्यूसडे 6:58 पीएम, 7 बजने में सिर्फ 2 मिनट बाकी है। और ये मैंने क्यों दिखाया आपको, क्योंकि आज अभी आपको 2 मिनट बाद इंपैक्ट देखने को मिलेगा पीपीआई, प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स का। प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स बेसिकली क्या है, एनएफपी की तरह आपको बहुत बड़ा इंपैक्ट तो नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन आपको हल्का सा इंपैक्ट जरूर देखने को मिलेगा जिसके ऊपर आप ट्रेड ले सकते हो। मैं जो है 6:59 हो चुके हैं, नेक्स्ट 2 मिनट्स की डायरेक्शन में मैं 2 मिनट के लिए अपवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड ले रहा हूं और मेरी इन्वेस्टमेंट है फाइव थाउजेंड डॉलर्स की, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब 1 मिनट का जो है टाइम सेलेक्ट है और यहाँ पे euro USD, euro USD, E U R USD का 82% का रिटर्न। अब आप बोलेंगे कि यार कौन सी न्यूज़ है और कैसे आती है, तो देखो मैं सबसे पहले बताता हूँ एग्जैक्टली 7 पीएम पे इसका इंपैक्ट देखने को मिल-, मिलता है। और मतलब ऐसा है कि एक महीने में, हर एक महीने में सिर्फ एक दिन ऐसा आता है जिसमें इसका इंपैक्ट बहुत ज्यादा देखने को मिलता है। और आज ही वो दिन है फिफ्टीन फैब 2021, सॉरी 2022। दोस्तों अगर आपको पीपीआई के बारे में नहीं पता है, प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स, तो अभी समझते हैं कि पीपीआई है क्या। यार जब हम गैस स्टेशन पे जाते हैं, हम कंस्ट्रक्शन वर्क देखते हैं, तो यार हमारे दिमाग में आता है यार इनका जो प्राइस है, जो फिक्स्ड प्राइस है, वो चेंज होना चाहिए। लेकिन ये चेंज कैसे होता है, इसको चेंज करने के लिए इकोनॉमी को समझना पड़ेगा और इकोनॉमी को समझने के लिए हमारे पास डेटा होना चाहिए, गोल्ड स्टैंडर्ड डेटा। तो बेसिकली प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स और PPI is published by bureau of labour statistics. तो यार ये जो है ना इंडेक्सेस को प्रोड्यूस करते हैं जो कि हेल्प करता है बिजनेसेस में एंड पॉलिसी मेकर्स में, यानी कि जो डिसीजन मेकिंग होती है ना उसमें बहुत हेल्प करता है। और ये ना एवरेज चेंज ओवर टाइम के मेजरमेंट पे काम करता है। Selling prices of goods and services produced in the US. But यार अब सवाल ये उठता है, why should we use PPI data? PPI का जो डेटा होता है ना वो काफी एक्यूरेट होता है और टाइमली होता है और मंथली पब्लिश्ड होता है। स्टैंडर्ड जो है क्वालिटी के वो प्रॉपरली मेट करता है। और ये किस तरीके से काम करता है, यूएस के अंदर अगर किसी सामान या किसी प्रोडक्ट या किसी सर्विस की आज की डेट में कीमत 100 रुपए है, तो एक महीने बाद, एग्जैक्ट एक महीने बाद या थोड़ा आगे पीछे भी हो सकता है, तो एक महीने बाद जो रिपोर्ट जनरेट होती है उस पर डिपेंड करता है कि मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे आएगा। ये जो फ्लक्चुएशन है इसको पीपीआई बोलते हैं। आप देख सकते हैं फाइव थाउजेंड डॉलर्स की ट्रेड जो हमने प्लेस करी थी अभी प्रॉफिट में ही है। तो यार यहां पे आप देख सकते हैं कि एकदम से मार्केट नीचे गया था। पीछे का ग्राफ देखो, पीछे का ग्राफ देखो एकदम स्टेबल है, बहुत बहुत स्मॉल स्मॉल कैंडल्स हैं।
यहां पे आपको एक बहुत डाउनवर्ड डायरेक्शन में कैंडल देखने को मिली एक मिनट के लिए और उसने इतनी जल्दी फास्ट रिकवरी करी और अपवर्ड डायरेक्शन में गया और आज का जो हमारा प्रॉफिट रहा है फाइव थाउजेंड डॉलर्स पे 82% रिटर्न के अकॉर्डिंगली। देख लो यार, कैलकुलेट कर लो अपने अकॉर्डिंगली सारे के सारे। और मैं बस इतना बताना चाहूंगा, सेवन पीएम पे जो मैंने प्रिडिक्ट किया था, जिस कंडीशन के अकॉर्डिंगली मैंने ट्रेड ली थी अपवर्ड डायरेक्शन में, वो सक्सेसफुल रही। हालांकि एक मिनट की अगर मैं ट्रेड लेता तो मैं जरूर यहां पे प्रॉफिट नहीं करके जाता, लेकिन मैंने ट्रेड टू मिनट्स के लिए थी क्योंकि यार मुझे थोड़ा सा डाउट था अपवर्ड डायरेक्शन में जाने के लिए। लाइक काइंड ऑफ ऐसा था कि फर्स्ट टाइम मैं इस इवेंट पे ट्रेड ले रहा था, तो मैं थोड़ा सा इस चीज को लेके था कि हो सकता है कि फ्लक्चुएशंस मुझे हाई देखने को पड़े, मार्केट रिकवरी ज्यादा देखने को मिले। तो यार ये एक नया इवेंट जो है वो इंट्रोड्यूस किया है आपके भाई ने, यानी कि मुझे नहीं लगता किसी ने आज से पहले बताया होगा। तो ये जो इवेंट है पीपीआई, हर महीने में आपको बताऊंगा कब आने वाला है, कैसे आएगा और कैसे ट्रेड लेनी है। बट मतलब बहुत सोच समझ के और ध्यान से यहां पे ट्रेड लेनी पड़ेगी। रिकवरी मार्केट बहुत जल्दी देता है। कैसा लगा वीडियो जरूर बताना है आप लोगों को कमेंट सेक्शन में। बहुत फास्ट वीडियो था, मजा जरूर आया होगा। आप लोगों ने कहा था मुझे इवेंट्स बताइए, ये एक इवेंट लास्ट महीने भी आया था। अगर आपको पिछले महीने का भी चार्ट जो है वो चेक करना है जाके, फिफ्टींथ ऑफ जैन को ये इवेंट आपको देखने को मिला था, फ्लक्चुएशन देखने को मिला था। फिफ्टींथ ऑफ फेब को भी ये फ्लक्चुएशन देखने को मिला है, लेकिन अगले महीने फिफ्टींथ को ये फ्लक्चुएशन देखने को नहीं मिलेगा। चेंज है डेट, और कब है क्या है सारी डिटेल के साथ बताऊंगा टेलीग्राम पे। सब्सक्राइब बटन पे अभी हिट कर दो अगर आप आगे फ्यूचर में पैसा कमाना चाहते हो तो। This is like only opportunity for you guys, मतलब मार्केट इंपैक्ट और बहुत मजेदार चीजें हैं। तो यार स्टे ट्यून चैनल के साथ, keep watching and thank you so much for watching this video till the end.